जय हिंद, जय भारत दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में आपका भाई बताने वाला है बिहार बोर्ड के द्वारा जो ऑफिशियल वेबसाइट के द्वारा जारी किया गया मॉडल सेट, वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो यहाँ पे देखिए साइंस मैं आपको बताने वाला हूं, और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि अगर आप जितने भी सब्जेक्ट यानी टोटल सब्जेक्ट का अगर मॉडल सेट डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ से आप देख सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं जा करके, ठीक है। तो मैं आपको बताने वाला हूँ साइंस के टोटल के टोटल वस्तुनिष्ठ प्रश्न, और यहाँ पे कुछ आपको दिए गए पढ़ने के लिए, कैसे से क्या करना है वो आप पढ़ लेना, आपको दिया गया होगा। एक मिनट मैं इसको थोड़ा जूम करता हूँ, ठीक है। तो आइए टोटल जो 80 प्रश्न दिए गए हैं ना, कितने प्रश्न, 80 प्रश्न दिए गए हैं, उसमें मैं सारा का सारा आंसर मैं आपको देने वाला हूँ क्वेश्चन का, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे आंसर जारी नहीं किया गया है, इसलिए आप लोग काफ़ी उत्सुक होंगे कि भाई इसका आंसर क्या होगा, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है कि किस दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है। तो ऑप्शन ए में समतल दर्पण, और बी में अवतल दर्पण, और सी में उत्तल दर्पण, और डी में इनमें से कोई नहीं। तो भाई इसका सही आंसर क्या होगा? तो देखो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन बी, यानी अवतल दर्पण, ठीक है। चलिए प्रश्न क्रमांक टू की ओर चलते हैं। तो प्रश्न क्रमांक टू में दिया गया है कि दर्पण की फोकस दूरी एफ और वक्रता त्रिज्या आर में क्या संबंध है। तो एफ बराबर आर बाई टू ये फॉर्मूला होता है, यही संबंध होगा। तो आप देख लीजिए option B is the right answer, option B में एफ बराबर आर बाई टू। तो आप लोग भी ध्यान देना कि इसका कितना सही आंसर होगा और मतलब क्या सही होगा और क्या गलत होगा, ठीक है। आप वीडियो को पॉज करके भी आप देख सकते हो और निर्णय खुद से ले सकते हो। तो आइए प्रश्न क्रमांक तीन है हमारे पास। तो तीसरा में दिया गया है सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी है। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल के टोटल चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए में 25 सेंटीमीटर, ऑप्शन बी में है सॉरी ऑप्शन ए में है 25 मीटर, है ना, और ऑप्शन बी में 25 सेंटीमीटर, सी में है 25 मिलीमीटर, डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी 25 सेंटीमीटर। आइए इसी प्रकार हम लेते हैं प्रश्न क्रमांक तीन। तो प्रश्न क्रमांक तीन में दिया गया है कि श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग वर्ण, यहाँ पे दिया गया कि श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चात सबसे कम झुकता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो ऑप्शन ए में बैगनी, ऑप्शन बी में नीला, ऑप्शन सी में लाल और ऑप्शन डी में पीला। तो देखो भाई चार का जो सही आंसर होगा ना दोस्तों ऑप्शन सी लाल होगा, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे। आइए अगला प्रश्न हम लेते हैं। तो प्रश्न क्रमांक हम फाइव की ओर चलते हैं। तो प्रश्न क्रमांक फाइव में है मानव आंख की रेटिना द्वारा बनाई गई छवि होती है। छवि कहीं या फिर प्रतिबिंब कहिए, दोनों एक ही बात होती है, ठीक है। तो ऑप्शन ए में आभासी और सीधा, और ऑप्शन बी में वास्तविक और उल्टा, और ऑप्शन सी में आभासी और उल्टा, और डी में है वास्तविक और सीधा। तो पाँच का सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी वास्तविक एवं उल्टा, ठीक है।
तो इसी तरह हम लेते हैं प्रश्न क्रमांक छः। तो प्रश्न क्रमांक छः में दिया गया है, आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है किसके कारण? ऑप्शन ए में प्रकाश के परावर्तन के कारण, और ऑप्शन बी में प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, ऑप्शन सी में है प्रकाश के अपवर्तन के कारण, और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो देखो भाई छः का जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। चलिए इसी प्रकार प्रश्न क्रमांक सात की ओर चलते हैं। तो सात में दिया गया कि किस दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है, किस दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? देखो सात का सही आंसर होगा दोस्तों, आप ऑप्शन पढ़ लो भाई, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा अवतल दर्पण, ठीक है। इसी प्रकार प्रश्न क्रमांक आठ की ओर चलते हैं। तो प्रश्न क्रमांक आठ में दिया गया है कि निम्नलिखित में कौन सा लेंस निकट दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए उपयोगी किया जाता है, यानी उपयोग किया जाता है। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो देखो भाई आठ का जो सही आंसर होगा ना, इसमें से देखिए इसमें कह रहा है कि निकट है ना, कौन सा लेंस निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए उपयोग करता है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी, अवतल दर्पण, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे अवतल दर्पण। अब आइए अगला प्रश्न लेते हैं। तो प्रश्न क्रमांक आठ की ओर, नौ की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक नौ में है, निम्नलिखित में से कौन उपकरण विद्युत धारा की उपस्थिति दर्शाता है? निम्नलिखित में से कौन उपकरण विद्युत धारा की उपस्थिति दर्शाता है? तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन ए में है गैल्वेनोमीटर, ऑप्शन बी में मोटर, ऑप्शन सी में जनरेटर, ऑप्शन डी में वोल्ट मीटर। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ए, ऑप्शन ए गैल्वेने गैल्वेनोमीटर, ठीक है। आइए प्रश्न क्रमांक दस की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक दस में दिया गया है कि दाएं हाथ के अंगूठे के नियम को किस किसने प्रतिपादित किया था? तो इसका सही आंसर क्या होगा? आस्टेड ने, फ्लेमिंग ने, सी में आइंस्टीन ने और डी में है मैक्सवेल ने। तो दस का सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका सही आंसर होगा फ्लेमिंग, ठीक है, option B the right answer. प्रश्न क्रमांक ग्यारह की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक ग्यारह में दिया गया है विभवांतर का एसआई मात्रक होता है। तो भाई ग्यारह का सही आंसर क्या होगा दोस्तों? ग्यारह का सही आंसर होगा ऑप्शन ए, ठीक है, यानी वोल्ट। इसी प्रकार हम देखते हैं प्रश्न क्रमांक बारह। तो प्रश्न क्रमांक बारह में क्या होगा? क्वेश्चन है निम्नलिखित में किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं भाई, इसका सही आंसर क्या होगा देखो। तो देखो भाई बारह का जो सही आंसर होगा दोस्तों option A, option A is the right answer, श्रेणी क्रम, ठीक है। आइए प्रश्न क्रमांक तेरह की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक तेरह में दिया गया है चुंबकीय बल रेखा की प्रकृति होती है।
तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में काल्पनिक, ऑप्शन बी में वास्तविक, ऑप्शन सी में है वास्तविक एवं काल्पनिक दोनों, ऑप्शन डी में इनमें से कोई नहीं। तो भाई इसका सही आंसर क्या होगा? देखो तेरह का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए काल्पनिक। इसी प्रकार हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक चौदह की ओर। तो चौदह में देखिए यहाँ पे लिखा गया एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो देखो भाई चौदह का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी तीन दशमलव छः गुने दस की घात छः जूल होता है, इसके बराबर होता है एक किलो एक किलोवाट घंटा। आइए प्रश्न क्रमांक पंद्रह की ओर चलते हैं। पंद्रह में दिया गया नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं भाई, इसका सही आंसर क्या होगा? तो देखो पंद्रह का जो सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी सौर ऊर्जा। ठीक है, क्या होगा? सौर ऊर्जा। इसी प्रकार हम देखते हैं प्रश्न क्रमांक सोलह में। तो प्रश्न क्रमांक सोलह में दिया गया कौन सा लेंस अपसारी लेंस भी कहा जाता है? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन में अवतल लेंस, बी में उत्तल, सी में अवतल एवं उत्तल लेंस और डी में इनमें से कोई नहीं। तो भाई सोलह का सही आंसर क्या होगा? तो देखो सोलह का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए अवतल लेंस। ठीक है, इसी प्रकार प्रश्न क्रमांक सत्रह की ओर चलते हैं। सत्रह में दिया है कि प्रकाश का प्राथमिक वर्ण वर्ण कौन है, है ना, प्रकाश का प्राथमिक वर्ण कौन है? तो देखो भाई इसका सही आंसर क्या होगा? तो देखो भाई सत्रह का जो सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, लाल नीला हरा सब है। ठीक है, तो उपरोक्त सभी होगा इसका सही आंसर। चलिए ऑप्शन अगला प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक अठारह में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन नेत्र का रंगीन भाग होता है? तो भाई इसका सही आंसर क्या होगा? तो देखो भाई कौन होगा? ऑप्शन ए में कर्निया, ऑप्शन बी में पुतिल पुपिल, ऑप्शन सी में रेटिना, ऑप्शन डी में आइरिस है। तो भाई इसका सही आंसर क्या होगा? तो देखो भाई अट्ठारह का जो सही आंसर होगा ना ऑप्शन ए यानी कॉर्निया होगा। चलिए इसी प्रकार हम प्रश्न क्रमांक उन्नीस की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक उन्नीस में दिया गया है एक एच पी बराबर है, इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? एक एच पी बराबर, तो भाई इसका सही आंसर देखो यहाँ पे देखो छः सौ छियालीस वाट है, छः सौ साठ सॉरी <laughs> सात सौ छियालीस वाट है, बी में है सात सात सौ साठ, सी में है सात सौ अस्सी और डी में है पाँच सौ पचास। तो देखो भाई उन्नीस का उन्नीस का जो सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए, ठीक है, यानी सात सौ छियालीस वाट। इसी प्रकार प्रश्न क्रमांक बीस की ओर चलते हैं। बीस में दिया गया कि विश, विशालक शीशा, विशालक शीशा मैग्नीफाइंग ग्लास, ठीक है, इसका क्वेश्चन में उसी का नाम है, क्या होता है ये पूछ रहा है कि विशाल विशालक शीशा होता है तो क्या होता है भाई? तो बीस का जो सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी यानी उत्तल लेंस। थोड़ी सर्दी उर्दी हो गई है तो कॉपरेट कीजिएगा, है ना, सर सर की आवाज़ आती होगी, है ना। तो प्रश्न क्रमांक इक्कीस में हम देख लेते हैं, तो इक्कीस का देख लो भाई क्या होगा सही आंसर। तो क्वेश्चन दिया गया कि जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण होते हैं।
चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन में से कौन सही होगा दोस्तों? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी यानी इलेक्ट्रॉन, ठीक है। इसी प्रकार हम लेते हैं प्रश्न क्रमांक 22। तो प्रश्न क्रमांक 22 में दिया गया एम्पियर घंटा मात्रक है, एम्पियर घंटा मात्रक है, तो क्या होगा सही? ऑप्शन ए में शक्ति का, ऑप्शन बी में आवेश का, ऑप्शन सी में ऊर्जा का, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो भाई 22 का सही आंसर क्या होगा? तो देखो भाई 22 का, 22 का जो सही आंसर होगा option B, option B the right answer, आवेश का, ठीक है। इसी तरह हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में कौन सा मात्रक वाट यानी डब्ल्यू के बराबर है? तो बताइए क्या होगा? तो देखो भाई तेईस का जो सही आंसर होगा ना ऑप्शन ए जूल प्रति सेकेंड। इसी प्रकार हम लेते हैं प्रश्न क्रमांक चौदह सॉरी चौबीस, ट्वेंटी फोर में दिया गया कि विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका सही आंसर होगा एम्पियर यानी option A is the right answer. इसी प्रकार हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक 25 की ओर। तो 25 में दिया गया है ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन है? यहाँ oxygen, N H three, C O two, N two, तो कौन होगा भाई उत्तरदायी गैस? तो देखो भाई 25 के लिए, 25 का सही आंसर होगा दोस्तों option C, C O two, carbon dioxide है, ठीक है। आइए इसी प्रकार हम प्रश्न क्रमांक 26 की ओर चलते हैं। तो 26 में दिया गया शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो देखो भाई 26 का ऑप्शन जो सही है ना दोस्तों वो होगा उपचयन अभिक्रिया, ठीक है। तो option A is the right answer. चलिए प्रश्न क्रमांक 27 की ओर चलते हैं। 27 में दिया गया है कि काली चूना पर जब जल डाला जाता है तब अभिक्रिया होती है। तो भाई यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका सही आंसर क्या होगा? तो देखो भाई 27 का जो सही आंसर होगा ना दोस्तों ऑप्शन ए ऊष्माक्षेपी होगा। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक 28 की ओर। तो 28 में दिया निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक क्रियाशील है? तो चलिए ऑप्शन देख लेते हैं भाई। इसमें देखिए copper, H G, A G, A U, है ना। तो बताइए इसमें से कौन है, सोना है कि कॉपर है कि चांदी है, है ना, कि पारा है, कौन होगा इसमें यानी सबसे क्रियाशील? तो मैंने आपको सक्रियता श्रेणी भी पढ़ाया था, उसमें तो आपको पता होगा, है ना। तो चलो देख लेते हैं। तो इसका 28 का जो सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए यानी कॉपर, ठीक है, राइट। चलिए इसी प्रकार हम चलते हैं 29 की ओर। तो 29 में दिया गया है चूना जल का रासायनिक सूत्र है, चूना जल का रासायनिक सूत्र है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो देख लेते हैं। इसमें ऑप्शन ए में सी ए ओ, ऑप्शन बी में C A C L two, option C में C A O C L two, option D में है सी ए ओ एच का होल ट्वाइज। तो 29 का सही आंसर होगा दोस्तों option D C A O H का होल ट्वाइज, ठीक है। इसी तरह हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक तीस की ओर चलते हैं। तो तीस में दिया गया है कि कोई विलयन लाल लिटमस लिटमस को नीला कर देता है उसका पीएच मान होगा। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? कोई विलयन अगर लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है उसका पीएच मान क्या होगा? तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो देखिए दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी ए और बी दोनों, यानी ग्यारह और दस दोनों, ठीक है। देखिए एक होता है जो क्षार होता है, एक होता है क्या, अम्ल होता है। तो जिसका पीएच मान अगर क्या होगा कि सात से अगर अधिक हो जाता है, एक मिनट मैं, तो जिसका पीएच मान अगर सात से अधिक होता है वो क्षारीय कहलाता है। तो देखिए ग्यारह और दस ये सब क्या होगा, क्षारीय में होगा। तो क्षार क्या करता है, लाल लिटमस पत्र को क्या कर देता है, नीला कर देता है। तो अगर ग्यारह है, दस है, किसी का अगर चौदह भी रहेगा तो भी आप कह सकते हो, है ना, आठ भी रहेगा तो भी क्या कर देगा क्या, लाल लिटमस पत्र को नीला, ठीक है, ये आप समझ सकते हो, ठीक है। चलिए तो अगला प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक अब ले लेते हैं यहाँ पे, ये हो गया प्रश्न क्रमांक इकतीस। तो इकतीस में दिया गया है एल्काइन में कार्बन कार्बन के बीच कितने सहसंयोजक आबंध होते हैं। तो भाई देखो क्या होगा इसका सही आंसर इकतीस का। तो देखो भाई इकतीस का सही आंसर होगा ऑप्शन सी तीन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न क्रमांक बत्तीस में दिया गया है ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या है, बताइए ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं। तो बत्तीस का सही आंसर क्या होगा दोस्तों, बत्तीस का सही आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी C six H twelve O six, ठीक है, ये होता है ग्लूकोज का, राइट। इसी प्रकार हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक तैंतीस की ओर। तो तैंतीस में दिया गया उच्च वासीय अम्लों के सोडियम लवण कहलाते हैं। ऑप्शन ए में साबुन, ऑप्शन बी में अपमार्जक, ऑप्शन सी में प्लास्टिक, ऑप्शन डी में रबर। तो देखो भाई तैंतीस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए साबुन होगा राइट आंसर। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक चौंतीस में सी एच ओ अभिक्रियाशील मूलक को कहते हैं। तो भाई इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों, ए में एल्डिहाइड, बी में एल्कोहल, ऑप्शन सी में है कीटोन, ऑप्शन डी में कोई नहीं। तो देखो भाई चौंतीस का, चौंतीस का सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए एल्डिहाइड, ठीक है। अब हमारे पास है प्रश्न क्रमांक पैंतीस, तो थर्टी फाइव में दिया गया है आवर्त सारणी के किस आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर तत्वों की परमाणु त्रिज्या घटती है या फिर पहले घटती है और पुनः बढ़ती है या फिर अपवर्तित रहती है या डी में बढ़ती है। तो देखो भाई पैंतीस का सही आंसर क्या होगा दोस्तों, पैंतीस का सही आंसर होगा ऑप्शन ए घटती है, ठीक है। <coughs> आइए प्रश्न क्रमांक छत्तीस की ओर चलते हैं। थर्टी सिक्स में दिया गया निम्नांकित तत्वों को उनके अधातु गुण के अनुसार बढ़ते क्रम में सजाएं। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों, यानी बढ़ते क्रम में कौन होगा, ये जो ऊपर दिया गया है L I O C B E F, तो इसका बढ़ते क्रम क्या होगा दोस्तों। तो देखो भाई छत्तीस का सही आंसर होगा option B, option B the right answer, ठीक है। ये हमारे पास होगा एल आई, फिर बी, फिर सी, फिर ओ, फिर एफ, ठीक है। अगला प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक सैंतीस, सिलिकॉन क्या है बताइए, धातु है, अधातु है, उपधातु है, इनमें से कोई नहीं है। तो भाई यहाँ पे देखो सिलिकॉन पूछ रहा है, तो सैंतीस का सही आंसर होगा दोस्तों option C, option C the right answer, उपधातु है सिलिकॉन।
इसी प्रकार हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक अड़तीस की ओर। तो निम्नांकित में कौन विद्युत धनात्मक तत्व है? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो देखो भाई अड़तीस का जो सही आंसर होगा दोस्तों ना, वो होगा ऑप्शन सी सोडियम, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न की ओर चलते हैं, प्रश्न क्रमांक उनचालीस की ओर। उनचालीस में दिया गया है टिहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में किया गया है? तो बताइए उनचालीस का सही आंसर क्या होगा दोस्तों। तो उनचालीस का सही आंसर होगा दोस्तों option B, option B is the right answer उनचालीस में, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा उत्तराखंड, टिहरी बांध, ठीक है। प्रश्न क्रमांक चालीस की ओर चलते हैं। चालीस में दिया है निम्नलिखित निम्नांकित में किस धातु को किरोसिन में डुबोकर रखा जाता है? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। मैग्नीशियम को, सोडियम को, पारा को, टंगस्टन को। तो बताइए कौन होगा इसका सही आंसर। तो देखो भाई चालीस का सही आंसर होगा ऑप्शन बी सोडियम को। सोडियम धातु को किरोसिन तेल में डुबा कर रखते हैं, बाहर निकालोगे भाई तो जल जाएगा ये। इकतालीस में अपमार्जक में अप अपमार्जक से बनाए जाते हैं, तो बताइए आप लोग क्या होगा। यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन दिए गए, अपमार्जक से क्या बनाया जाता है, सर्फ एक्सल या शैम्पू या इजी सर्फ या उपयुक्त सभी। तो देखो भाई इकतालीस का सही आंसर होगा उपयुक्त सभी, ठीक है। ये सब बनाते हैं अपमार्जक से, सर्फ एक्सल बनाते हैं, शैम्पू सब बनाते हैं अपमार्जक से, याद रखना। प्रश्न क्रमांक बयालीस की ओर चलते हैं। तो बयालीस में दिया गया है सौर सेल में किसका उपयोग होता है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों। सौर सेल में किसका उपयोग होता है? तो कोई दिक्कत नहीं है, देख लो भाई, जो है देखना, उड़ा उड़ा दो गर्दा। बयालीस का सही आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी बताइए। तो बयालीस का सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, ठीक है, यानी सिलिकॉन, ठीक है। आइए अगला प्रश्न की ओर चलते हैं, प्रश्न क्रमांक तैतालीस की ओर। तो तैतालीस में दिया गया निम्नलिखित में से किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन में नहीं होता है? C N G, L P G, biogas, कोयला। किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन में नहीं होता है? तो तैंतालीस का सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो तैंतालीस का सही आंसर होगा दोस्तों option A, C N G का उपयोग। एल पी जी का तो करवे करते हैं, बायोगैस, कोयला ये सब तो करीबे करते हैं, ठीक है। चौवालीस में दिया गया है कि C U plus O two तीर का निशान सी यू ओ, यानी ये क्या है? ऑक्सीकरण, अपघटन या उदासीनीकरण या विस्थापन अभिक्रिया। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों। तो देखो भाई चौवालीस का सही आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी ऑक्सीकरण, ठीक है। तो चलिए अगला हम वैसे ऑक्सीकरण भी है, उसके बाद दूसरा हम इसे दूसरे शब्द में ऐसे कह सकते हैं कि संयोजन अभिक्रिया भी कह सकते हैं, ठीक है। एक होता है वियोजन अभिक्रिया, एक होता है संयोजन अभिक्रिया। तो यहाँ पे आप संयोजन कह सकते हैं क्योंकि कॉपर और ऑक्सीजन अलग है और तीर के निशान के बाद ये क्या है, एक साथ हो गया है, तो आप इसे ये भी कह सकते हो। तो वो तो ऑप्शन में नहीं है, ठीक है, तो इसलिए आप नहीं कह सकते हो। चलिए प्रश्न क्रमांक 45 की ओर चलते हैं। 45 में दिया गया निम्नलिखित में कौन सा समीकरण संतुलित नहीं है। बताइए आप संतुलित करके देखना, जो जो संतुलित है नजर आएगा वो आपको लगता है। देखिए हाइड्रोजन क्लोरीन दो है तो ये तो ऑप्शन ए संतुलित है। देख लो भाई मैं डायरेक्ट आंसर बोलता हूँ, ठीक है। तो देखो 45 का जो सही आंसर होगा दोस्तों ना वो होगा option B, option B the right answer. P B N O three का होल ट्वाइस तीर का निशान P O B P B O plus में N O two plus O two, ये संतुलित नहीं है, बाकी सारे के सारा संतुलित है। प्रश्न क्रमांक 46 की ओर चलते हैं तो 46 में दिया गया है उदासीन विलयन का पीएच मान होता है। बताइए सिंपल सी बात है, जो सात के बराबर होगा उदासीन होता है। Option A the right answer, ठीक है, छियालीस का। ओके चलिए इसी तरह हम प्रश्न क्रमांक सैंतालीस की ओर चलते हैं तो सैंतालीस में दिया गया है निम्नलिखित में कौन दुर्बल अम्ल है। बताइए दुर्बल अम्ल कौन है इसमें। तो सैंतालीस का सही आंसर होगा दोस्तों option C the right answer, C H three C O O H, ठीक है। अगला प्रश्न की ओर चलते हैं, प्रश्न क्रमांक अड़तालीस। तो प्रश्न क्रमांक अड़तालीस में दिया गया है कि क्रायोलाइट एक्स है, क्रायोलाइट एक्स है, तो ऑप्शन ए तांबा का, बी लोहा का। बताइए भाई इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, ठीक है, मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, आप लोग तो आपके सामने है ही, है ना। तो भाई देखो अड़तालीस का सही आंसर क्या होगा दोस्तों, तो अड़तालीस का सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी एल्युमिनियम का। प्रश्न क्रमांक आप देख लो उनचास, उनचास में देखो पोटेशियम की परमाणु संख्या क्या है, बताइए पोटेशियम की परमाणु संख्या क्या है। बहुत सिंपल है, एक से बीस तक तो आप लोग याद करिए लीजिएगा, ठीक है, तो वो आपके लिए बेहतर रहेगा। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों उन्नीस, यानी option C the right answer. प्रश्न क्रमांक पचास में देखते हैं फॉर्मिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम है, क्या होगा दोस्तों। तो देखो पचास का सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए मेथेनोइक अम्ल, ठीक है। चलिए इसी प्रकार हम प्रश्न क्रमांक इक्यावन की ओर चलते हैं। तो इक्यावन में दिया गया है इथाइल अल्कोहल का अनुसूत्र है, तो बताइए चार ऑप्शन दिए गए, इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों। तो इक्यावन का सही आंसर होगा दोस्तों option C the right answer, C two H five O H, ठीक है। तो आप लोग मिलाते रहना कि आप लोग कितना सही कर पाते हो और कितना गलत, क्योंकि इसका तो आंसर दिया गया नहीं है, इसलिए मैंने आपको आंसर पहले बोल देता हूँ, ठीक है। तो देख लेना सारे के सारे सही आंसर दिए जा रहे हैं। तो प्रश्न क्रमांक बावन की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक बावन में दिया गया है एल्काइन कौन है, बताइए इसमें एल्काइन कौन है। आइन सी टू एच टू है या सी टू एच सिक्स है, कौन है भाई बताओ। सी एच फोर है क्या, सी टू एच फोर है क्या, नहीं है पता ना, तो मैं आपको बता देता हूँ। देखो बावन का जो सही आंसर होगा दोस्तों होगा A, option A C two H two, ठीक है। आइए इसी प्रकार हम चलते हैं। आ, तिरपन की ओर। तो तिरपन में दिया गया चीनी का रासायनिक सूत्र क्या होगा भाई, चीनी का, चलो बताओ क्या होगा चीनी का रासायनिक सूत्र। तो देखो तिरपन का जो सही आंसर होगा दोस्तों option B the right answer, C बारह एच बाईस ओ ग्यारह, ठीक है। इसी प्रकार हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक चौवन की ओर। तो चौवन में दिया गया है एसीटिलीन में कार्बन कार्बन के बीच सहसंयोजक बंधन की संख्या है, बताओ इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं भाई, तो चौवन का सही आंसर बता दो। तो देखो भाई चौवन का सही आंसर होगा दोस्तों option D, option D the right answer तीन। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक पचपन की ओर। तो पचपन में दिया गया है श्वसन के अध्ययन के लिए उपयोग किए जाने वाले बीज है। यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, बताओ चारों ऑप्शन में से कौन सही होगा और कौन गलत होगा। तो देखो भाई पचपन का सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी अंकुरित बीज होगा इसका सही आंसर। इसी प्रकार हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक छप्पन की ओर। तो मानव वृक्क किस प्रणाली का एक हिस्सा है, इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों। तो पचपन का सही आंसर बताओ। तो देखो भाई पचपन सॉरी छप्पन का जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन सी उत्सर्जन, ठीक है। उसी प्रकार हम चलते हैं संतावन में। तो संतावन में दिया गया कि पौधे में जाइल जाइलम निम्नांकित में से किसके परिवहन के लिए जिम्मे जिम्मेदार है, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों, तो संतावन का सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए पानी, ठीक है। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक हम अंठावन की ओर। तो अंठावन में दिया गया श्वसन के दौरान कौन सी गैस निकलती है, तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों। तो देखो भाई अंठावन का सही आंसर होगा दोस्तों option A C O two carbon dioxide, ठीक है। उसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक उनसठ की ओर। तो उनसठ में दिया गया है कि फलों फलों के पकने को निम्न में से किससे नियंत्रित किया जाता है। तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो उनसठ का सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी एथिलीन। चलिए इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक साठ की ओर। तो साठ में दिया गया कि न्यूरॉन का वह हिस्सा जहाँ जानकारी हासिल की जाती है, इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो देखो भाई साठ का सही आंसर होगा दोस्तों option A is the right answer dendrite, ठीक है। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक इकसठ। तो इकसठ में दिया गया है निम्नांकित में से कौन आपातकाल का हार्मोन है। तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, बताइए कौन होगा सही आंसर इसका। तो इकसठ का सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए एड्रीनालिन। इस एड्रीनालिन को आपातकाल हार्मोन कहा जाता है। प्रश्न क्रमांक बासठ की ओर चलते हैं। तो बासठ में दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सी अनैच्छिक क्रिया नहीं है। अनैच्छिक क्रिया आपसे पूछा जा रहा है, बताइए कौन होगा अनैच्छिक क्रिया नहीं है। उल्टी आना, अत्यधिक लार निकलना, सी में दिल की धड़कन और डी में है चबाना। तो देखो भाई बासठ का सही आंसर होगा डी चबाना, ठीक है, अनैच्छिक क्रिया नहीं है। आइए इसी तरह हम बात करते हैं प्रश्न क्रमांक अब तैंतीस तिरसठ की ओर। तो तिरसठ में दिया गया सिक्सटी थ्री में कि मानव में गर्भ की अवधि कितनी है? दो सौ सत्तर दिन, दो सौ नब्बे दिन, दो सौ दिन, दो सौ पैंतालीस दिन। तो भाई मानव में गर्भ की अवधि कितनी है? तो भाई ये तो आप सबको पता होगा। तो तिरसठ का जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए दो सौ सत्तर दिन। ठीक है, नौ तिहाई सत्ताईस, कहते हैं नौ महीना, मतलब नौ तिहाई सत्ताईस, दो सौ सत्तर दिन। चलो ठीक है, चलिए प्रश्न क्रमांक चौंसठ की ओर चलते हैं। तो चौंसठ में दिया गया कि गंगा एक्शन प्लान कब शुरू हुआ? गंगा एक्शन प्लान कब शुरू हुआ? तो बताइए, यहाँ ईस्वी दिए गए हैं। तो चौंसठ का सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो देखो भाई चौंसठ का जो सही आंसर होगा option B the right answer, उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में। इसी प्रकार प्रश्न क्रमांक पैंसठ में चलते हैं। तो मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन निम्नलिखित निम्नांकित किसमें होता है? मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन निम्नांकित में किसमें होता है? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो पैंसठ का सही आंसर बताइए। तो देखो भाई पैंसठ का सही आंसर होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए में क्या है? यीस्ट है। ठीक है, ये इसका सही आंसर है। आइए अगला प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक अब चलते हैं छियासठ में। तो छियासठ में दिया गया कि निम्न में से कौन सी बीमारी स्वतंत्र से संबंधित है, श्वसन तंत्र से संबंधित है? बताइए छियासठ का सही आंसर क्या होगा दोस्तों? छियासठ का सही आंसर होगा डी, बी एवं सी दोनों, मतलब बी में है डायरिया और बी में है टीबी। ठीक है, ये दोनों। प्रश्न क्रमांक यहाँ पे है सड़सठ। तो सड़सठ में दिया गया है मनुष्य और अन्य मांसाहारी जीव निम्नलिखित में किसका पाचन नहीं कर पाते? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो देखिए सड़सठ, सड़सठ का सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, सेल्यूलोज का पाचन नहीं कर पाते हैं। आइए प्रश्न क्रमांक अड़सठ की ओर चलते हैं। तो अड़सठ में दिया गया है कि ब्रेन हैमरेज का मुख्य कारण क्या है, यानी ब्रेन हैमरेज जब करता है उसका मुख्य कारण क्या है? तो देखिए अड़सठ का सही आंसर क्या होगा दोस्तों? अड़सठ का सही answer option C, hyper tension, यानी ज़्यादा टेंशन आ जाएगा ना तो वो ब्रेन हैमरेज कर जाता है, पागल हो जाता है। ठीक है, तो चलिए अगला प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक हमारे पास है प्रश्न क्रमांक ये उनहत्तर। तो उनहत्तर में दिया गया कि निम्न में से परजीवी पादप का उदाहरण क्या है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो उनहत्तर, उनहत्तर का जो सही आंसर होगा दोस्तों option B the right answer, Cuscuta. क्या होगा दोस्तों? सॉरी एस्कूटा करें, कस, कस्कूटा। ठीक है, Cuscuta is the right answer उनहत्तर का। ठीक है, आइए प्रश्न क्रमांक सत्तर में चलते हैं। तो सत्तर में दिया गया है हृदय से रक्त को संपूर्ण शरीर में पंप किया जाता है, किसके द्वारा? फेफड़ों द्वारा, सॉरी नीलय के द्वारा, है ना, फेफड़ों द्वारा, नीले द्वारा या फिर अलिंदों द्वारा, इनमें से सभी के द्वारा। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, नीलय द्वारा। ठीक है, तो अगला प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक इकहत्तर में कि हाइड्रा में अलैंगिक जनन की विधि होती है किसके द्वारा, बताइए। तो इकहत्तर का सही आंसर होगा दोस्तों A, option A the right answer, मुकुलन द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? मुकुलन द्वारा होता है। चलिए प्रश्न क्रमांक बहत्तर की ओर चलते हैं। तो बहत्तर में दिया गया है कि जनन संचारित रोग है, बताइए जनन संचारित रोग क्या है? जनन संचारित रोग, तो बहत्तर का जो सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी, इनमें सभी। ठीक है, इनमें से सभी जितने भी रोग है वो जनन संचारित रोग है। ठीक है, चलिए प्रश्न क्रमांक हम चलते हैं तिहत्तर की ओर। ठीक है, तो तिहत्तर में दिया गया है पुष्प का सबसे बाहरी भाग है। पुष्प का सबसे बाहरी भाग क्या है दोस्तों तिहत्तर में? तो ऑप्शन ए में बाह्य दलपुंज, ऑप्शन बी में दलपुंज और ऑप्शन सी में है पुंकेसर, ऑप्शन डी में स्त्री केसर। इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो बताइए तिहत्तर का सही आंसर क्या होगा? तो देखो भाई तिहत्तर का सही आंसर होगा ऑप्शन ए, बाह्य दलपुंज। इसी प्रकार हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक चौहत्तर की ओर। चौहत्तर में दिया गया है ब्लड समूह ए में कौन सा एंटीबॉडी होता है, है ना, कौन सा एंटीबॉडी होता है। चलिए तो चौहत्तर का सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन, ऑप्शन सी यानी बी होता है। ठीक है, क्या होता है? बी। ओके, इसी प्रकार हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक पचहत्तर की ओर। तो पचहत्तर में दिया गया है कि रक्त में ग्लूकोज की मात्रा निम्नांकित में से कौन नहीं नियंत्रित करता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो पचहत्तर का जो सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए, इंसुलिन। ठीक है, क्या होगा दोस्तों इसका? Insulin, right answer. प्रश्न क्रमांक छिहत्तर में है इसका क्वेश्चन कि पादप वृद्धि हार्मोन है, बताइए पादप वृद्धि हार्मोन कौन है? जिब्रेलिन है कि एड्रीनालिन है, यहाँ पे सी में इंसुलिन, ऑप्शन डी में थायरॉक्सिन। तो भाई देखो छिहत्तर का जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए, जिब्रेलिन। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक सतहत्तर की ओर। तो सतहत्तर में दिया गया हार्मोन स्रावित होता है, भाई बताओ हार्मोन स्रावित होता है किससे, यानी हार्मोन किससे निकलता है? अंतःस्रावी ग्रंथि से या बाह्यस्रावी ग्रंथि से या नलिका से, इनमें से कोई नहीं। तो भाई सतहत्तर का सही आंसर होगा ऑप्शन ए, अंतःस्रावी ग्रंथि से। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक अठहत्तर की ओर। तो अठहत्तर में दिया है कि मनुष्य के मुख गुहा में कितने जोड़े लार ग्रंथियां पाई जाती है। तो बताइए अठहत्तर का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए यानी एक। ठीक है, उसी प्रकार हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक उनासी में। तो एंड्रोजेन है, क्या एंड्रोजेन क्या है भाई? मेल हार्मोन है या फी, फीमेल हार्मोन है या पाचक रस है, है ना, या पाराथायराइड हार्मोन है, क्या होगा इसका सही आंसर दोस्तों? तो देखो उनासी का जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन सी, पाचक रस है। क्या होगा दोस्तों? पाचक रस है। ठीक है, आइए प्रश्न क्रमांक 80 की ओर चलते हैं। 80 में दिया गया कि मटर को अपने प्रयोग के लिए किसने चुना, बताइए। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए में Mendel. Mendel is the right answer. तो ये सारे के सारे वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो थे 80 मैंने आपको दे दिया। 80 में से आपको टोटल एग्जाम में 40 प्रश्न पर ही उत्तर आपको देनी है, ये बात आप ध्यान रखना, ठीक है। तो ऐसे ही जुड़े रहें हमारे चैनल से, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।